How to fix Windows 11 settings not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है सेटिंग्स Not Working Problem को आप यहाँ पे सॉल्व कैसे कर सकते हैं अपने Windows 11 के अंदर पे। ठीक है, कई बार दोस्तों क्या हो जाता है, हम सेटिंग्स करते हैं और सेटिंग्स जो है दोस्तों हमें यहाँ पर आ, ये दिखाई देते हैं कि ये काम नहीं कर रहे हैं। ठीक है, कुछ सेटिंग्स हम चेंजेस कर रहे हैं लेकिन चेंज नहीं होते, या फिर सेटिंग्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देते हैं। तो अगर दोस्तों आपके साथ भी सेटिंग के रिलेटेड प्रॉब्लम हो रहा है, आपके सेटिंग्स प्रॉब्लम करते हैं, तो आप इस वीडियो को देखें और सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है, अगर आपका प्रॉब्लम हो जाते हैं, सेटिंग आपका काम नहीं करते, तो आप यहाँ पे जाइए, अपना सेटिंग को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पर जाने का दोस्तों कई सारे तरीका है। विंडो प्लस आई पर क्लिक करने से भी सेटिंग ओपन हो जाएगा, शॉर्टकट। ठीक है, उसके बाद दोस्तों ऐप्स के अंदर पे जाइए, ऐप्स एंड फ्यूचर में जाइए, और यहाँ पे दोस्तों आप नीचे आ जाइए। ठीक है, नीचे पर ओके, यहाँ पर हमें चेक करना होगा सेटिंग का रीसेट करने का ऑप्शंस। मोर सेटिंग पर जाएंगे और देखते हैं यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर जाके थोड़ा सा आ, सर्च करने में दिक्कतें हो रहा है, तो डायरेक्टली हम क्या करेंगे, यहाँ पर टाइप करेंगे सेटिंग। ठीक है, सर्च में जाएंगे, सेटिंग टाइप करेंगे और ऐप सेटिंग पर जाएंगे। तो ऐप सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों ये जो है डायरेक्टली हमें जो ऑप्शन चाहिए उसी पर लेके जाएगा। ठीक है, सो ये ऑप्शन पे हमें आना है और दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, रीसेट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, क्योंकि दोस्तों आ, अपने पीसी के अंदर पे काफ़ी सारे सेटिंग्स होते हैं। ठीक है, तो इधर उधर कई बार ढूंढने में दिक्कतें हो जाते हैं। सो यहाँ पर दोस्तों आपको ये ऑप्शन मिलेगा रीसेट का, तो उसमें जाइए और अपना सेटिंग को रीसेट कीजिए। ठीक है, रीसेट करने के बाद दोस्तों अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं होते तो नेक्स्ट सॉल्यूशन पे जाइए। दोस्तों सॉल्व हो जाना चाहिए प्रॉब्लम, लेकिन मान लीजिए सॉल्व नहीं हो रहा है तो फिर आपको यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है। ठीक है, सॉफ्टवेयर अपडेट किया है या नहीं किया है वो चेक कर लीजिएगा। अगर सॉफ्टवेयर अपडेट की ज़रूरत है तो सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दीजिए। ठीक है, और ये सब करने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है प्रॉब्लम सॉल्व तो दोस्तों आपको करना क्या है, आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन फॉलो कर लेना है। उसके लिए यहाँ पर आपको राइट क्लिक कर देना है अपने स्टार्ट बटन पे। स्टार्ट बटन पे राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा यहाँ पे विंडोज़ टर्मिनल एडमिन ऑप्शन, ठीक है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, तो आप वहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको येस का ऑप्शन मिलेगा, तो येस कर दीजिए। उसके बाद में दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सो यहाँ पर आपको टाइप करना है S F C space slash scan now. So आपको सिंपली ये टाइप कर देना है। तो उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद दोस्तों आपका जो स्कैनिंग है वो चालू हो जाएगा, ठीक है। आपके पीसी पर स्कैनिंग जो है वो चालू हो जाएगा और उसके बाद में दोस्तों आप चेक करके देखिएगा प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। इस प्रोसेस में दोस्तों आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा एस एफ सी स्कैन करने में। सो, ये दोस्तों आप कर लीजिए, ये दोस्तों काफ़ी जो है कमाल का सॉल्यूशन है, आप इसको फॉलो करके देखिए, ठीक है। इससे आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होगा। दोस्तों अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर इसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो फिर आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप सर्च में जाइए, एम एस सी कॉन्फ़िगरेशंस टाइप कीजिए। उसके बाद आपका सर्विसेज में जाइए, हाइड ऑल माइक्रोसॉफ्ट सर्विस में जाके ओके करके डिसेबल कर दीजिए। ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छा सॉल्यूशन है, मैं इसको आ, हमेशा सजेस्ट करता हूँ आपको, ठीक है। सो आप इसको यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। एंड साथ ही साथ में दोस्तों डिवाइस मैनेजर पे जाके आपका जो एडेप्टर है, ठीक है, एडेप्टर्स जो है उसको आप यहाँ पे अपडेट करें, ठीक है। सो एडेप्टर्स वगैरह को अपडेट करके रखिए, काफ़ी काम आएगा। और एडेप्टर्स यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। और अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो आप यहाँ पे स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस कर सकते हैं, अनइंस्टॉल डिवाइस डिसेबल, वो सब आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। सो इस तरीके से आप यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। एंड देन दोस्तों सेटिंग को ट्रबल शूट कर सकते हैं या नहीं कर सकते वो एक बार हम चेक कर लेंगे और उसके बाद दोस्तों वीडियो ख़त्म करेंगे, ठीक है। सो ट्रबल शूट ऑप्शन पे जाते हैं, ट्रबल शूट एक बार चेक करके देखते हैं। So setting related, okay, setting related दोस्तों यहाँ पर कोई भी ट्रबल शूटिंग का ऑप्शन नहीं है। आप चाहे तो विंडोज़ अपडेट पे ट्रबल शूट लगा सकते हैं, ठीक है। सो अगर आपको ट्रबल शूटिंग यहाँ पे फॉलो करना है तो आप ये कर सकते हैं, विंडोज़ पे आ, ये जो रन है उसको चला सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका जो इशू है वो फिक्स्ड हो जाएगा। तो कई बार दोस्तों अगर सेटिंग काम नहीं करते तो आपको सिंपली ये सारे सॉल्यूशंस फॉलो करना होता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.